हाय एवरीवन, आज हम बात करेंगे चाय के बारे में, टिपिकल indianchai कि उसको बनाना कैसे, उसको बनाने का सही ढंग क्या है और उसको किस टाइम पे लेना है, क्योंकि हम जो है सभी लोग 99% लोग जो हैं चाय जो है गलत तरीके से बनाते हैं। हम अपनी चाय को बहुत ज़्यादा काढ़ के बनाते हैं जिससे वो हमें काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। हमें सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश हो, चाय तो चाहिए।
हम
सभी लोग चाय के इतने एडिक्टिव है कि हमें चाय ना मिले तो उससे हमें ऐसा लगता है कि हमें हेडेक हो रहा है, एनजाइटी हो रही है, लथार्जी फील करते हैं। कई लोग तो इतने एडिक्टिव हो जाते हैं कि उन्हें बेड टाइम टी चाहिए ही, जिससे उनका बॉल मूवमेंट हो, उन्हें लगता है कि वो चाय नहीं लेंगे तो उनका बॉल मूवमेंट नहीं होगा। और हमारे इंडिया में हमें किसी के घर जाना है, किसी ने हमारे घर आना है, बच्चों के एग्ज़ाम्स हैं, खुशी है, कोई गमी है, चाय तो बननी ही बननी है।
खुशी।
हम इंडियंस के लिए जो चाय एक एनर्जी बूस्टिंग ड्रिंक की तरह काम करती है। अब देखते हैं कि हमें चाय किस टाइम पे लेनी है। हमें चाय एम्प्टी स्टमक बिल्कुल भी नहीं लेनी, वो हमें बहुत नुकसान करती है। हमें मॉर्निंग अपनी जो है मॉर्निंग की स्टार्ट एंकलाइन से करनी चाहिए। चाय जो है कैफ़ीन जो है वो एसिडिक होता है, उससे नहीं करनी। हमें अपनी स्टार्ट मॉर्निंग की वाटर से, नट्स और सीड्स और फ्रूट्स के बाद उसके वन आवर बाद हमें अपनी चाय लेनी है। नंबर टू, चाय हमें मील के साथ बिल्कुल भी नहीं लेनी। हमने ब्रेकफास्ट किया उसके 45 मिनट्स बाद आप चाय ले सकते हो। मील के साथ चाय लेने से क्या होता है कि जो हमें मील से हमें आयरन मिल रहा है उससे हमें जो नरिशमेंट मिलनी है वो नहीं मिल पाती। क्यों? जो चाय का टैनिन होता है वो उसको अब्जॉर्ब ही नहीं होने देता। और दूसरा, हमें बेड टाइम चाय बिल्कुल भी नहीं लेना। कई बार हमें लगता है कि हमें नींद नहीं आ रही तो चलो चाय ले लेते हैं। चाय लेने से क्या होता है, हमारा मेलाटोनिन हार्मोन, नींद वाला हार्मोन डिस्टर्ब होता है, जिससे हम नेक्स्ट डे बहुत थके थके से फील करते हैं, हमारा वो दिन अच्छा नहीं निकलता। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको चाय बनानी कैसी है। जब हम अपने चाय में हर्ब्स और स्पाइसेस मिलाकर बनाएँगे तो वो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करेगी। हर्ब्स ऑप्शनल है, आपको कौन सी पसंद है आप वो आप डाल सकते हो, जो आपको नहीं पसंद आप उसको स्किप कर सकते हो। मैंने यहाँ पर ली है सौंफ, हरी इलायची, मोटी इलायची, तुलसी, लौंग और दालचीनी। आप काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हो और अदरक का भी। मैं यहाँ ग्रेटेड फ्रेश जिंजर यूज़ कर रही हूँ। इन हर्ब्स और स्पाइसेस में से अगर आपको कोई ना पसंद हो तो आप उसको स्किप भी कर सकते हो। चाय बनाने के लिए हम दो पैन लेंगे, एक में हम पानी के साथ ये अपने हर्ब और स्पाइसेस बॉईल करेंगे और दूसरे पैन में हम अपना दूध जो है वो बॉईल करेंगे। पानी डाल के उसमें बॉयल आने देंगे, अपने हर्ब्स और स्पाइसेस ऐड करेंगे और अपनी टी लीव्स ऐड करेंगे। इसको एक दो मिनट तक करने देंगे। दूसरी तरफ हम अपना दूध ऐड कर लेंगे।
अगर आप अगर आप दूध की जगह नट्स का मिल्क ऐड करना चाहते हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हो, पर हमें अपने हर्ब्स और स्पाइसेस को अलग बॉईल करना है और दूध को अलग, इनको इकट्ठा कभी नहीं बॉईल करना। ये जो हम काढ़ काढ़ के दूध के साथ बनाते हैं वो बहुत नुकसान करती है चाय। कुछ कुछ दिनों पहले तो न्यूज़ में भी आ रहा था ये दूध के साथ कड़ी हुई चाय तो बहुत नुकसान करती है। जब आप दूध बॉईल कर रहे हो तब आप उसमें चीनी, शक्कर, गुड़ जो आपको मिलाना है मिला सकते हो। मुझे चाय फीकी पसंद है तो मैंने अपनी फीकी बनाई है। अब हम देखते हैं कि हमें चाय के साथ हम क्या-क्या ले सकते हैं। चाय के साथ हम घर की बनी हुई चिड़वा नमकीन, मखाने, रोस्टेड चना, रोस्टेड पीनट्स, अब विंटर्स आ रही हैं, हम लड्डू बनाएंगे, पिनिया बनाएंगे, पंजीरी बनाएंगे, वो सब हम अपनी चाय के साथ ले सकते हैं, पर लिमिट में। अगर हम ज़्यादा चाय पियेंगे, दिन में पाँच छः कप पियेंगे तो वो हमें बहुत नुकसान पहुंचाएगी। हमें मिनिमम दो कप चाय लेनी है। एक हम मॉर्निंग में ले सकते हैं, एक जो पाँच चार पाँच बजे का टाइम होता है आप उस टाइम में ले सकते हो। ज़्यादा चाय लेने से क्या होगा, हमें इंडाइजेशन होगा, किडनी स्टोन हो सकता है,
कॉलन मूवमेंट हमारा प्रॉपर नहीं होगा।
जो हमारी इंडियन स्पाइसेस वाली चाय है, स्पाइसेस वाली चाय हमें बाहर वाली masalachai हमें बाहर के नहीं लेनी, masalachai जो रेडीमेड आती है, हमें अपने जो स्पाइसेस हैं, हर्ब्स हैं, हमें अपने घर से ही डालना है। वो वाली चाय जो है बेस्ट चाय होती है। अगर आपको ब्लोटिंग होती है तो अपनी चाय में थोड़ी सी लेमन ग्रास डाल सकते हो। और चाय के बाद हमें एक इस बात का ध्यान रखना है, चाय के बाद हमें अपने पानी का इंटेक अच्छा रखना है जिससे हमें डिहाइड्रेशन नहीं होगा। फेस्टिवल आ चुके हैं, अब इन फेस्टिवल से हम अपने चाय को सही ढंग से बनाने की शुरुआत करते हैं। एक बार आप ऐसे बना के देखो, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आता, चाय बहुत अच्छी बनती है। एक बार ऐसे ट्राई ज़रूर करना, थोड़ी सी मेहनत है, बिल्कुल हल्की सी। हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए, बाय। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करना।